भारतीय सेना में अक्सर हमने अलग अलग रेजिमेंट्स के बारे में सुना होगा। राजपूत रेजिमेंट, गोरखा रेजिमेंट, maratha regiment और भी कई सारे। कई बार यह चर्चा उठती है कि क्या भारतीय सेना में जातिवाद है। हाल के दिनों में सेना में कई नए जाति आधारित रेजिमेंट्स बनाने की मांग भी उठी है। हालाँकि सेना और सरकार दोनों ने ऐसे किसी भी आधार पर रेजिमेंट बनाने से साफ इनकार कर दिया है। नमस्कार, मेरा नाम अपराजिता सिंह है और आप देख रहे हैं India Sentinels. आसान शब्दों में कहें तो रेजिमेंट सैनिकों के एक ऐसे समूह को कहते हैं जो एक नियम और व्यवस्था के क्रम से बंधा होता है। हर रेजिमेंट का अपना विशेष रंग, वर्दी, प्रतीक चिन्ह होते हैं। एक रेजिमेंट सैन्य बलों के संगठन का एक हिस्सा होती है जिसमें बटालियन शामिल हो सकते हैं। गार्ड्स ऑफ ब्रिगेड, राजपूताना राइफल्स, गोरखा राइफल्स, पंजाब रेजिमेंट और भी भारतीय सेना की कई रेजिमेंट्स हैं जिनसे मिलकर भारतीय सेना की इन्फैंट्री रेजिमेंट बनती है। सेना में रेजिमेंट्स के इतिहास की बात करें तो भारत में रेजिमेंट सबसे पहले आजादी से पहले अंग्रेजी हुकूमत के दौरान बनी थी। शुरुआती समय में जब अंग्रेज समुद्री इलाकों तक ही सीमित थे तब उन्होंने सबसे पहले madras रेजिमेंट बनाई। फिर जैसे जैसे अंग्रेजी शासन का विस्तार होता गया, नई रेजिमेंट्स बनती गई। गौरतलब है कि भारतीय सेना में ज्यादातर व्यवस्थाएं अंग्रेजों के समय से चली आ रही हैं। शुरुआत में british अपनी सेना की एक छोटी टुकड़ी और अफसरों के साथ भारत आए थे। इसके बाद जब उन्हें british सेना में भर्ती की शुरुआत की तब उन्होंने समुद्री इलाकों से अपना विस्तार करना शुरू किया। तो सबसे पहले अंग्रेजों ने ऐसी जातियों को सेना में शामिल किया जो जंग के मैदान में खूब बहादुरी से लड़ती थी। ऐसे में उस दौरान सिख साम्राज्य ने अंग्रेजों के खिलाफ तीन युद्ध लड़े थे, जिसकी वजह से अंग्रेजों की नजर में सिखों को काफी बहादुर माना गया। इसके बाद अंग्रेजों ने 1846 में british भारतीय सेना में sikh regiment बनाया और sikh regiment में ज्यादातर सिखों की भर्तियां हुई। पहले तीन राजपूत रेजिमेंट को 31 बंगाल नेटिव इन्फेंट्री के नाम से जाना जाता था। इसके बाद इस रेजिमेंट के दूसरे कप्तान सैमुअल किलपैट्रिक के नाम पर बंगाल नेटिव को किलपैट्रिक की पलटन कहा जाने लगा। इस पलटन में यूपी बिहार के राजपूत, ब्राह्मण और मुस्लिम शामिल हो सकते थे। इस रेजिमेंट में सैनिक अपनी मजबूत कद, काठी और रौबदार व्यक्तित्व के लिए जाने जाते थे। 1825 तक राजपूत रेजिमेंट 1, 2, 4 और 5 की स्थापना हो गई थी। इसलिए ये कहा जाता है कि सेना में जातिगत रेजिमेंट्स की शुरुआत अंग्रेजों ने की थी। लेकिन इसी के साथ ये सवाल भी कई बार उठाया गया है कि आजादी के बाद सेना की जाति आधारित रेजिमेंट्स को खत्म क्यों नहीं किया गया, और अगर सरकार जाति आधारित रेजिमेंट्स के खिलाफ नहीं है तो आजादी के बाद कोई और जातीय रेजिमेंट क्यों नहीं बनाई गई। जैसा कि हमने कई बार अहीर और ब्राह्मण रेजिमेंट के मांग की बात सुनी है। दरअसल आजादी के बाद भारत को एक के बाद एक बड़े युद्ध लड़ने पड़े, जिसके कारण आजादी के तुरंत बाद सेना में बदलाव करना उचित नहीं समझा गया। आजादी के बाद एम करियप्पा को भारतीय सेना का पहला कमांडर इन चीफ बनाया गया। उन्होंने पुरानी व्यवस्था के साथ सेना को नए भारत के लिए तैयार करने का काम किया। इसके लिए एम करियप्पा ने नेशनल कैडेट कोर एनसीसी को मजबूत किया, साथ ही टेरिटोरियल आर्मी का भी गठन किया। हालांकि आजादी के बाद सेना में सबसे बड़ा सुधार brigade of the guards mechanised infantry को माना जाता है। इसमें किसी भी धर्म, जाति और समुदाय के आधार पर भर्तियां नहीं की जाती हैं। ऐसा नहीं है कि british राज में सिर्फ जाति के नाम पर ही रेजिमेंट्स बनी थी। जाति के साथ ही धर्म और स्थान विशेष के नाम पर भी रेजिमेंट्स की स्थापना की गई थी। जैसे sikh regiment की स्थापना 1846 में की गई थी, पंजाब रेजिमेंट का गठन 1705 में हुआ था। इसके अलावा मद्रास गढ़वाल राइफल्स, कुमाऊं रेजिमेंट, असम, बिहार, जम्मू एवं कश्मीर राइफल्स भी ऐसी ही रेजिमेंट्स है। हालांकि आजादी के बाद देश में कभी भी वर्ग, पंथ, क्षेत्र या धर्म के आधार पर सेना में रेजिमेंट्स का गठन नहीं किया गया है। इसके पीछे भारत की अभी तक की सभी सरकारों का रुख स्पष्ट रहा है कि भारतीय नीति के अनुसार सभी नागरिक, चाहे वे किसी भी वर्ग, धर्म, क्षेत्र और पंथ के हों, भारतीय सेना में भर्ती होने के पात्र हैं। आजादी के बाद भारत सरकार की ये नीति रही है कि किसी भी वर्ग, समुदाय, धर्म या क्षेत्र विशेष के लिए कोई नई रेजिमेंट नहीं बनाई जाए।